हेलो स्टूडेंट्स, जय हिंद। कैसे हैं आप सभी लोग? तो चलिए लेक्चर को शुरू करते हैं। स्टार्ट करेंगे पेपर टू के पहले टॉपिक से। प्रधानमंत्री गति शक्ति ये लॉन्च हो गया है। ये एक नेशनल इंफ्रास्ट्रक्चर मास्टर प्लान है जो कि लॉन्च हुआ है, जो आपको ध्यान में रखना है। क्या है ये प्रधानमंत्री गति शक्ति? एक नेशनल इंफ्रास्ट्रक्चर मास्टर प्लान है। हाँ, एक प्लान है, एक मास्टर प्लान है जो कि हमारी कंट्री के अंदर इंफ्रास्ट्रक्चर को बूस्ट करने के लिए हमें देखने को मिल रहा है। अभी तेरह अक्टूबर को जो है वो इसे लॉन्च किया गया है कल के दिन, राइट। और हालांकि इस गति शक्ति स्कीम के बारे में हमारे ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर ने इंडिपेंडेंस डे 2021 के इंडिपेंडेंस डे में, स्वतंत्रता दिवस में जो है वो घोषणा ऑलरेडी कर दी थी। और मास्टर प्लान के अंदर हमें क्या देखने को मिल रहा है, तो देखो इस प्लान में 16 मिनिस्ट्री और 7 कोर सेक्टर को एक सिंगल प्लेटफॉर्म पर लाया जा रहा है। 16 मिनिस्ट्रीज और 7 कोर इंफ्रास्ट्रक्चर सेक्टर एक सिंगल प्लेटफॉर्म पर इनको जो है वो लाया जा रहा है। और सिंगल प्लेटफॉर्म को लाने का मेन मकसद ये है कि ये मिनिस्ट्री जो काम करती है, जैसे कि लेट्स से एक एक्स मिनिस्ट्री एक वाई मिनिस्ट्री है, ये दोनों ही, जैसे कि ये टूरिज्म की मिनिस्ट्री है, ये सोच रही है कि इस स्पेस पर जो है वो हमें जो है वो करना है, साफ सफाई जो है वो करवानी जल्दी से जल्दी, राइट, कि जैसे कि टूरिस्ट जो है वो अट्रैक्ट हो सके। और दूसरे और, और यहाँ पर ये सोच रहे हैं कि वेरियस लेट्स से कि इंफ्रास्ट्रक्चर क्रिएट किया जाए, होटल्स वगैरह जो है वो क्रिएट किया जाए, राइट। और दूसरी हमें देखने को मिल रही है जल शक्ति मिनिस्ट्री भी, जिस जो कि सेम प्रोजेक्ट के लिए जो है वो काम करना चाह रही है, सेम प्लान जो है वो बना रही है। तो एक्स भी प्लान बना रही है, वाई भी जो है वो प्लान बना रही है, राइट। और इसके अलावा फंडिंग जो है वो एक्स को भी चाहिए, वाई को भी फंडिंग चाहिए। तो अब देखिए इस इन सब चीजों में क्या हो रहा है, एक तो टाइम भी जा रहा है, टाइम भी वेस्ट हो रहा है, और साथ ही साथ हमें देखने को मिल रहा है पैसे भी वेस्ट हो रहे हैं, और साथ ही साथ हमें देखने को मिल रहा है कि अलग अलग प्लान्स बन रहा है, राइट। तो ये कह रहे हैं कि हर एक सिंगल प्रोजेक्ट पर सभी मिनिस्ट्री जो है वो 16 मिनिस्ट्रीज एक साथ मिलकर प्लान करें, एक साथ एकजुट होकर जो है वो काम करें, जिससे कि वो प्रोजेक्ट जो है वो जल्दी जल्दी जो है वो कंप्लीट हो, उसका क्लियरेंस जल्दी जल्दी मिल जाए और इस प्रकार के गैप्स जो है वो रिड्यूस हो, राइट। ड्यूप्लीकेशन जो है वो रिड्यूस हो, जो ये डुप्लीकेशन हम लोग को देखने को मिल रहा था, राइट। समझ में आई आपको बातें? तो ये चीज आपको अपने दिमाग में रखनी है, राइट। और काफी अच्छा अच्छी ये स्ट्रैटेजी हम लोग को देखने को मिल रही है, इससे वाकई में प्रोजेक्ट जो है वो जल्दी से जल्दी हम लोग को देखने को मिलेंगे, कंप्लीट हो सकेंगे। क्योंकि कई बार तो होता है कि वेरियस मिनिस्ट्रीज के कारण प्रोजेक्ट जो है वो अटक जाता है, क्योंकि उनसे उन्हें क्लियरेंस नहीं मिल पाता, और एक ही प्लेटफॉर्म पर इतनी सारी मिनिस्ट्रीज होंगी तो तुरंत जो है वो एक प्रोजेक्ट को जल्दी से जल्दी जो है वो अप्रूवल मिल जाएगा, राइट। और ये सेम वैसी चीज है कि डुप्लीकेशन ऑफ प्लान में चीजें तो खराब होती हैं। आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं, राइट, आप आज एक टाइम टेबल बनाते हैं, एक प्लान बनाते हैं, दो महीने तक उस प्लान पे काम करते हैं, फिर किसी ने बोल दिया कि अरे ये प्लान फॉलो करो, ये अच्छा है, आपने उस प्लान को छोड़ दिया, आपने दूसरे प्लान को फॉलो कर लिया। यार एक बार एक प्लान पकड़ रहे हो तो उस पर जो है वो स्टिक होके चलो, राइट, उसको आपको जो है वो कंप्लीटली फॉलो करना है। अगर डिफिकल्टी आ रही है तो हमारे यूपीएससी 2022 के बैच को ज्वाइन कर लो, वो बहुत बेहतरीन है। उसमें एक सिंगल प्लान आपको दिया जा रहा है, मतलब कि मैं आपकी पूरी स्ट्रेटजी डेवलप करके दे रहा हूं और रेगुलर बेसिस पर आपको टास्क दिए जा रहे हैं, सिर्फ उसको आप फॉलो करें। उसको आप फॉलो करेंगे तो एग्जाम से पहले पहले पूरा सिलेबस बहुत अच्छे से आपका कवर हो जाएगा और एटलीस्ट दो से तीन बार मिनिमम आपका रिवीजन भी करवा के मैं दे रहा हूँ, साथ ही साथ रिवीजन भी आपका हो रहा है हर एक टॉपिक का, सेम डे ही हर एक टॉपिक का दो बार रिवीजन हो रहा है, राइट। चलो एनीवेज, और अगर खुद से प्रिपरेशन कर रहे हो तो एक सिलेबस एक टाइम टेबल, सिलेबस तो एक ही, एक टाइम टेबल को पकड़ो और लग जाओ, राइट, तो वो आपके फायदा करेगा। अब गति शक्ति प्लेटफॉर्म की बात करें, गति शक्ति प्लेटफॉर्म, तो गति शक्ति प्लेटफॉर्म जो है ये लॉन्च किया गया है, मतलब इंफॉर्मेशन को इंस्टेंटली प्रोवाइड कराने के लिए, तुरंत सूचना प्रदान करने के लिए ये गति शक्ति प्लेटफॉर्म की शुरुआत की गई है। It will allow for better coordination among ministries. तो ये जो प्लेटफॉर्म हम लोग को देखने को मिल रहा है, जो इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कराने के लिए रखा गया है, तो ये इंस्टेंटली एक तो इंफॉर्मेशन भी प्रोवाइड कराएगा मिनिस्ट्रीज को, प्लस मिनिस्ट्रीज के बीच में कोऑर्डिनेशन भी होगा, जिससे कि प्रोजेक्ट्स वगैरह जो है वो जल्दी जल्दी फास्टली जो है वो इंप्लीमेंट हो सके, कंप्लीट हो सके, राइट। गति शक्ति स्कीम लॉन्च की गई है किस एम के साथ कि तीन बेसिक गोल्स को इन्हें अचीव करना है। ये कौन से कौन से गोल्स हम लोग को देखने को मिल रहे हैं? Seamless multi modal connectivity for facilitating easy movement of goods and people, माल और लोगों की आसानी आवाजाही की सुविधा के लिए निर्बाध मल्टी मॉडल कनेक्टिविटी हम लोग को देखने को मिल रही है। मतलब कि, कि इस हम लोग को ये भी करना है, इंफ्रास्ट्रक्चर ऐसे क्रिएट भी कर रहे हैं कि जल्दी से जल्दी लोग और सामान जो है वो एक डिस्टेंस से दूसरे डिस्टेंस तक जल्दी से जल्दी ट्रैवल कर सकें। अब देखो लेट्स से कि हमें जो है वो इस वाई वाली लोकेशन पर जो है वो ईंट चाहिए, ब्रिक्स चाहिए, ईंट चाहिए किस चीज के लिए, यहाँ पर बिल्डिंग खड़ी करने के लिए। और एक्स जगह से, ये वाई जगह है, एक एक्स जगह है, एक्स जगह से जो है वो ईंट जो है लाई जाएगी। अगर यहाँ पे प्रॉपर इंफ्रास्ट्रक्चर होगा ट्रैवलिंग करने का, राइट, तो ईंट फटाफट लाई जा सकेगी। और मल्टी मॉडल इन्होंने बोला है कि मल्टी मॉडल यानी कि एयर कनेक्टिविटी भी हो और ये लैंड रूट की कनेक्टिविटी भी हो, हाईवेज भी हो, रेलवे ट्रैक्स भी हो, राइट, कि जिससे कि सामान वगैरह और लोग वगैरह जो है वो जल्दी से एक लोकेशन से दूसरी लोकेशन तक आ जा सके। तो ये इस पर्टिकुलर चीज का मेन गोल एक रखा गया है इन्होंने, यानी कि एक गोल ये है कि हमें इस प्रकार की कनेक्टिविटी को इंक्रीज करने के लिए ऐसे इंफ्रास्ट्रक्चर जो है वो क्रिएट करना है।
Improved prioritization, optimal usage of resources, timely creation of capacity, बेहतर प्राथमिकताएं, क्योंकि मिनिस्ट्रीज यहां पर आपस में रहेंगी तो वो अपने अपने विचार, अपनी अपनी सोच, अपनी अपनी प्लान्स जो है वो सामने रखेंगी, राइट। और उसके अकॉर्डिंग जो नेशन की प्रायोरिटी है तो उसको सबसे सामने रखकर रखा जाएगा और उसके अकॉर्डिंग प्लान्स तैयार करके काम किया जाएगा। और हमें देखने को मिल रहा है बेहतरीन तरीके, इष्टतम तरीके से संसाधनों का हम लोग यूज करेंगे, उपयोग करेंगे, ऑप्टिमल यूसेज होगा, वेस्टेज जो है वो कम से कम होगा, समय पर क्षमताओं का निर्माण, टाइम पर हम लोग कैपेसिटी बिल्डअप करेंगे, राइट, चाहे वो एम्प्लॉयमेंट पर्सपेक्टिव से हो, चाहे वो इंफ्रास्ट्रक्चर क्रिएट करने के पर्सपेक्टिव से हो। रेजोल्यूशन ऑफ इश्यूज, काफी सारे इश्यूज हम लोग को देखने को मिलते हैं, जैसे कि डिसजॉइंटेड प्लानिंग, वही जो मैं भी आपको समझा रहा था। कई बार प्लानिंग होती है, वो ऐसी प्लानिंग होती है कि वो, अ, मतलब उसमें कहीं ना कहीं, जैसे कि अब एक मिनिस्ट्री जो है वो अपने, अ, अपने ही रोल तक जो है वो सीमित है, राइट। अब जैसे फॉर एग्जांपल कुछ प्रोजेक्ट्स होते हैं जिसमें मल्टीपल मिनिस्ट्रीज की रिक्वायरमेंट होती है, जैसे फॉर एग्जांपल आपको एक रेलवे ट्रैक जो है वो बिछाना है, राइट, तो मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे इन्वॉल्व है, बट वो रेलवे ट्रैक अगर जंगल से होता हुआ जा रहा है तो ministry of environment, forest and climate change भी इन्वॉल्व होगी, है कि नहीं। तो अब इसमें क्या होता है कि इसमें कई बार जैसे कि, अ, रेलवेज ने पूरा खर्चा कर लिया, प्लान बना लिया, सब कुछ कर लिया, बट एनवायरमेंटल मिनिस्ट्रीज की तरफ से अगर क्लियरेंस नहीं मिल पा रहा है किसी कारणवश, जैसे फॉर एग्जांपल वहां पर कोई ट्रैवल ग्रुप है, उनके डिस्प्ले, डिस्प्लेसमेंट के लिए वो रेडी नहीं है, राइट, वो प्रोटेस्ट कर रहे हैं, फिर कैसे ये प्रोजेक्ट शुरू होगा, नहीं हो पाएगा ना। तो ये सब चीजें हम लोग को देखने को मिल रही है। जैसे कि बुलेट ट्रेन का प्रोजेक्ट कितने समय पहले आया था, अभी तक जो है वो प्रॉपरली इंप्लीमेंट नहीं हो पाया because of such kind of protest, है ना। तो ये वाली चीज है इस प्रकार की। तो उसमें क्या होगा कि इसमें ये प्लानिंग जो होगी वो अगर मिनिस्ट्री सब साथ में, मिनिस्ट्री के हेड सब साथ में बैठकर प्लानिंग करेंगे तो जो भी इश्यूज है उसको भी वो उसी समय हाईलाइट कर सकेंगे। Understanding the point. इसके अलावा स्टैंडर्डाइजेशन एंड क्लियरेंस, तो वही क्लियरेंस इज मेनली चीज जो वो जल्दी से जल्दी जो है वो मिल सकेगा, एक प्रोजेक्ट जो है वो जल्दी फिनिश हो सकेगा। तो एम क्या हम लोग को इस मास्टर प्लान के देखने को मिल रहा है, तो इस मास्टर, ये वाला जो मास्टर प्लान है ना, ये एक फ्रेमवर्क प्रोवाइड करा रहा है नेशनल इंफ्रास्ट्रक्चर पाइपलाइन प्रोग्राम को। और मैंने आपको नेशनल इंफ्रास्ट्रक्चर पाइपलाइन के बारे में पढ़ा है, बताओ जरा नेशनल इंफ्रास्ट्रक्चर पाइपलाइन के लिए कितने पैसे जो है वो एलोकेट किए गए हैं, कितने में ये नेशनल इंफ्रास्ट्रक्चर पाइपलाइन हम लोग को देखने को मिल रही है, और पहले कितने पैसे एलोकेट किए गए थे, फिर किस टास्क फोर्स के बाद कौन सा टास्क फोर्स आया जिसने रिकमेंड किया कि इसकी जो है फंडिंग बढ़ाई जाए। तो बताओ जरा नीचे कमेंट बॉक्स पर लिखकर। प्लान का मेन एम ये भी है to make Indian products more competitive by cutting down their logistic cost. ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है जो अभी अपन ने बात करी, जो लॉजिस्टिक कॉस्ट होता है ना, जैसे कि ट्रैवलिंग का कॉस्ट जो हम लोग को देखने को मिलता है एक लोकेशन से दूसरी लोकेशन तक, अगर ईंट जैसे ब्रिक्स है, ईंट है, अगर आप ईंट को जो है वो लेकर आ रहे हो एक लोकेशन से दूसरी लोकेशन पर, तो ये इस ईंट की कॉस्ट भी जुड़ेगी और शिपिंग कॉस्ट यानी कि ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट भी इसमें जुड़ेगी। बट अगर आप इंफ्रास्ट्रक्चर को इस प्रकार से बेहतर करते हो, राइट, कि ईजिली जो है वो ट्रांसपोर्टेशन हो जाए, यानी कि डिफिकल्ट टेरेन ना हो, क्योंकि ऑब्वियसली बात है यहाँ पर सिर्फ, अ, लेट्स से कि सिर्फ यहाँ पर हाईवेज ही होंगे तो ऑब्वियसली बात है ट्रकों के थ्रू जो है वो सामान आएगा जिसमें और पैसा जो है वो लगेगा। बट अगर यहाँ पर रेलवे की सुविधा होगी तो रेलवे के थ्रू जो है वो सामान आएगा, जो कि थोड़ा सा, अ, मतलब ट्रांसपोर्टेशन सस्ता हो जाएगा, तो सामान की कॉस्ट भी जो है वो सस्ती हो जाएगी। तो इससे हम लोग क्या कर सकते हैं, कॉस्ट को जो है वो कट डाउन कर सकते हैं, राइट, स्पेशली लॉजिस्टिक कॉस्ट को, और ओवरऑल प्रोडक्ट को जो है वो सस्ता जो है वो कर सकते हैं। और सप्लाई चेन को हम लोग को इंप्रूव करना है तो उसी मॉडल के थ्रू सप्लाई चेन भी जो है वो इंप्रूव होगी। It also aims to give a foundation for holistic infrastructure and an integrated pathway for economy. तो हम लोग होलिस्टिक इंफ्रास्ट्रक्चर प्लान जो है वो तैयार कर रहे हैं काफी सारी मिनिस्ट्रीज के साथ मिलकर, राइट। 16 मिनिस्ट्रीज इसमें इन्वॉल्व है, 7 कोर सेक्टर पर अभी, आ, हमें देखने को मिल रहा है कि मतलब इन्वॉल्व किया गया है 7 कोर सेक्टर्स को, right. It will help the local manufacturers of India in turning globally competitive. अब ऑब्वियसली बात है इंफ्रास्ट्रक्चर वगैरह क्रिएट होंगे, राइट। अ, हमें देखने को मिलेगा कि ट्रांसपोर्टेशन फैसिलिटीज जो है वो बेहतर हो जाएगी, कनेक्टिविटी बेहतर हो जाएगी, तो हमारे प्रोडक्ट्स जो है वो जल्दी से जल्दी पोर्ट तक हम लोग पहुँचा सकते हैं और पोर्ट के माध्यम से हम लोग इस प्रोडक्ट को एक्सपोर्ट करवा सकते हैं ज्यादा से ज्यादा। तो इसमें लोकल मैन्युफैक्चरर को जो है वो काफी फायदा मिलेगा ग्लोबल लेवल पर, अ, अपना कंपटीशन करने के लिए, कंपीट करने के लिए, क्योंकि उनके प्रोडक्ट जो होंगे वो सस्ते हो जाएँगे ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट के कारण, मतलब सस्ते होने के कारण, क्योंकि ट्रांसपोर्टेशन कनेक्टिविटी जो है वो ईजी हो जाएगी, right. Apart from that, this scheme of, uh, worth over 100 lakh crore rupees will create employment opportunity for youth. Actual में ये 111 लाख करोड़ रुपीस होना चाहिए, क्योंकि नेशनल इंफ्रास्ट्रक्चर पाइपलाइन जो है वो 111 लाख करोड़ रुपीस की है। अटानू चक्रवर्ती टास्क फोर्स आई थी तो उसने जो है वो ये रिकमेंडेशन दिया था। तो आप चाहो तो लिख लो एक्स्ट्रा, क्योंकि ये चीज यहाँ पर नहीं दी हुई है। Atanu Chakraborty task force. It seeks to attract investment from world wide. तो ये प्रोजेक्ट से इन्वेस्टमेंट जो है वो पूरे दुनिया भर में से प्राप्त होगा। To improve the infrastructure in India, India में इंफ्रास्ट्रक्चर इंप्रूव करने के लिए और एक नया डायरेक्शन और फ्रेश मोमेंटम जो है वो प्रोवाइड कराने के लिए ओवरऑल, अ, इंडिया के अंदर इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट का। और इस प्लान के सिग्निफिकेंस की बात करें, महत्व की बात करें, तो वही मैंने आपको बताया, seamless multi modal connectivity platform ये हमें देखने को मिलेगा। Will ensure seamless movement of goods and people and will enhance ease of living and ease of doing business. तो ऑब्वियस ही बात है कि अभी मेन प्रायोरिटी पे जो है वो रखा जा रहा है वो कनेक्टिविटी को रखा जा रहा है, क्योंकि एक बार आप कनेक्टिविटी स्टैब्लिश कर लोगे हमारी कंट्री में उस उस क्षेत्र तक, दूर दराज के एरियाज तक, रिमोट एरियाज पर जहाँ पर कनेक्टिविटी नहीं है, तो कनेक्टिविटी अगर स्टैब्लिश हो जाएगी तो ऑब्वियस ही बात है कि वहाँ के जो लोकल मैन्युफैक्चरर्स हैं उनका सामान जो होगा वो इस कनेक्टिविटी के कारण सस्ता होगा, उसकी प्राइसेस जो है वो सस्ती होंगी और ज्यादा से ज्यादा मार्केट में फिर बिकेगा, राइट।
तो ये चीज हमें देखने को मिल रही है। तो ये था पूरा ओवरऑल टॉपिक। होपफुली आपको अच्छे से पूरी चीज जो है वो क्रिस्टल क्लियर समझ में आ गई होगी। अब देखिए, इंडिया और यूनाइटेड किंगडम, इन्होंने एक एग्रीमेंट किया है फॉरवर्ड एक्शन प्लान को लेकर। ये फॉरवर्ड एक्शन प्लान किन किन फील्ड में है? पावर और, और clean transportation, renewables, green finance, green energy research की फील्ड में, जो ये 2030 के रोड मैप से बिलोंग कर रही है। मतलब कि कुल मिलाकर सिंपल चीज आपको ध्यान में रखनी है, इंडिया और यूके, यूनाइटेड किंगडम, ब्रिटेन, इन्होंने मिलकर जो है वो रिन्यूएबल एनर्जी को तेज करने के लिए, बढ़ाने के लिए एक एग्रीमेंट जो है वो साइन किया है। तीसरी India UK energy for growth partnership ministerial energy dialogue हमें देखने को मिली है, जिसमें इस फॉरवर्ड एक्शन प्लान को डिस्कस किया गया है, राइट। और ये United Nation climate change conference COP 26 जो कि अक्टूबर 31 को होने वाली है ग्लासगो में, राइट, यूके के अंदर, तो उसी के ही बैकग्राउंड में ये फॉरवर्ड एक्शन प्लान जो है वो स्टैब्लिश किया है इंडिया और यूके ने मिलकर एक एग्रीमेंट के थ्रू, राइट। तो इसमें क्या-क्या डिस्कशन हम लोग को देखने को मिला है, तो दोनों कंट्रीज ने डिस्कशन किया है, एग्री हुई है फॉरवर्ड एक्शन प्लान के ऊपर। फॉरवर्ड एक्शन प्लान के अंदर काफी सारे टॉपिक्स कवर किए हैं, जैसे कि एनर्जी की फील्ड में ये मिलकर काम करेंगे, स्टोरेज वेरी इंपॉर्टेंट, जैसे कि बैटरीज की आज की रेट में समस्या है अगर इलेक्ट्रिक व्हीकल्स की बात करें या रिन्यूएबल सोर्स के सोर्स से जो हम लोग एनर्जी जनरेट करते हैं तो उसको स्टोर जो है वो करने के लिए एक बड़ा चैलेंज हम लोग को देखने को मिल रहा है। तो जिस चैलेंज को जो है वो एक्सेप्ट किया है कि उस पर काम करने के लिए इंडिया और यूके ने मिलकर। स्मार्ट ग्रिड्स जैसे सोलार ग्रिड्स वगैरह हम लोग को देखने को मिलती है, तो वैसे स्मार्ट ग्रिड्स वगैरह जो है वो तैयार की जाएंगी। चार्जिंग इंफ्रास्ट्रक्चर बहुत इंपॉर्टेंट है आज की डेट में इलेक्ट्रिसिटी व्हीकल्स के लिए। ग्रीन हाइड्रोजन जिसके बारे में मैं आपको ऑलरेडी पढ़ा भी चुका हूं, और मेरे ख्याल से if I am not wrong शायद से ग्रीन हाइड्रोजन या ब्लू हाइड्रोजन के बारे में यूपीएससी ने अभी रिसेंटली पूछा भी था और कितनी बार इसके बारे में आप लोग को पढ़ाया हुआ है। तो Current Affairs से ही चीजें आती हैं, बट अगर आपकी अंडरस्टैंडिंग एक टॉपिक पर अच्छे से डेवलप होगी तो आप उस Current Affairs के टॉपिक कवर कर सकते हो। जैसे मैंने आपको बताया कि आप मेरे जो रेगुलर यहाँ पर लेक्चर्स फॉलो कर रहे हो, इन्हीं लेक्चर से रिलेटेड क्वेश्चन आएंगे, इससे बाहर का कुछ नहीं आएगा। स्टेट सिविल सर्विसेज से तो डायरेक्ट क्वेश्चन बनते हैं, बट यूपीएससी क्या होती है, यूपीएससी का एक नेचर है, वो डायरेक्टली चीजों को आपके सामने फेंकती नहीं है, राइट, वो घुमा फिरा के फेंकती है। और जब मैं जिस प्रकार से आपको चीजों को डिस्क्राइब करता हूँ, राइट, आपके दिमाग में बैठाता हूँ, आपकी अंडरस्टैंडिंग बिल्डअप करता हूँ, तो वो अगर आप रेगुलरली फॉलो करेंगे, इस पर टाइम देंगे, तो आप यूपीएससी के Current Affairs पूरे के पूरे आराम से जो है वो कर सकते हैं सॉल्व। आपको कोई परेशानी नहीं आएगी स्टेटमेंट को देखकर। और दूसरी चीज, आपको रिवीजन करना बहुत जरूरी है। आप पढ़ रहे हो, आप अंडरस्टैंडिंग तो डेवलप कर रहे हो, बट अगर रिवीजन नहीं करोगे तो पीछे से सब कुछ गोल हो जाएगा। इसलिए जो नया बैच जो मैंने लॉन्च किया उसमें रिवीजन को भी मैंने बहुत ध्यान दिया है, रिवीजन पर भी, और रेगुलर बेसिस पर आपका रिवीजन मैं करवा रहा हूँ, किस टॉपिक में क्या चीज काम की है, क्या चीज नहीं है, वो चीज कवर करवाई जा रही है। तो अभी भी अगर सोच रहे हो तो टाइम ज्यादा नहीं निकला है, तीन ही क्लासेस हुई हैं, जल्दी से जल्दी जो है वो ज्वाइन कर लो।
अब बैटरी स्टोरेज का मेन चीज है जिस पर ये मेनली फोकस कर रहे हैं, and need of mobilising investment across renewable energy. तो ज्यादा से ज्यादा निवेश जुटाने की आवश्यकता हम लोग को रिन्यूएबल एनर्जी के अंदर देखने को मिल रही है, तो इस पर भी जो ये काम करेंगे, इन्वेस्टमेंट पर भी मेनली फोकस करेंगे। This action plan was agreed upon in the backdrop of India and UK plan of exploring the possibility to set up a World Bank for green energy. तो ये मेनली टारगेट कर रही है सेपरेटली इंडिया और यूके कि इनको जो है वो ग्रीन एनर्जी के ऊपर जो है वो काम करना है, स्टोरेज लेकर आनी है, यानी कि स्टोरेज फैसिलिटी को लेकर आना है, रिन्यूएबल एनर्जी को बूस्ट करने के लिए, राइट, वेरियस प्लान्स जो है ये कंट्री सेपरेटली जो है वो बना रही है। जैसे हमारे एक सेपरेट प्लान्स हम लोग को देखने को मिलते हैं, यूके के सेपरेट प्लान है। तो इन्होंने जब एक, एक जगह पर इनकी मीटिंग हुई तो उस दौरान इन्होंने अपने सेपरेट प्लान्स को सामने रखा और आप ये कह सकते हैं इंटीग्रेटेड उन दोनों के प्लान्स को इन्होंने इंटीग्रेट किया और अब ये मिलकर जो है वो रिन्यूएबल एनर्जी की फील्ड में जो है वो काम करेंगे। ये मेनली फोकस कर रहे हैं एनर्जी ट्रांजिशन के ऊपर भी, जो कि मेजर एरिया ऑफ डिस्कशन रहा। एनर्जी ट्रांजिशन, आज की डेट में पेट्रोल वाली गाड़ी जो हम चला रहे हैं उससे ट्रांजिट करके हमें इलेक्ट्रिक व्हीकल्स पर पहुंचना है, तो ये कैसे ट्रांजिशन हो पाएगा, कितनी जल्दी हो पाएगा, क्या-क्या पॉसिबिलिटीज हैं, क्या-क्या चैलेंजेस हैं, तो उसके बारे में जो है वो डिस्कशन हुआ। Both ministers discussed, discussed regarding the ongoing energy transition activities in their respective country, कि उनकी उनकी कंट्री में किस प्रकार से ये ट्रांजिशन कर रहे हैं और इसको कैसे तेज किया जा सकता है। प्राइमरी फोकस रखा गया सोलार, विंड, इलेक्ट्रिक व्हीकल्स और अदर ऑल्टरनेटिव फ्यूल्स के ऊपर, कि जो कन्वेंशनल फ्यूल है उससे आप रिन्यूएबल एनर्जी, अ, पर या, या इस प्र-, प्र-, प्रकार के ग्रीन फ्यूल्स की तरफ जो है वो कैसे शिफ्ट हो सकते हो। अ, there hasn't been much grip on green climate fund. Actually क्या हुआ था कि 2022 तक जो डेवलप्ड कंट्रीज है उन्हें डेवलपिंग कंट्री को जो है वो अमाउंट प्रोवाइड कराना है, मतलब ये डिसाइड हुआ था, अ, कि जो डेवलप्ड कंट्रीज हैं वो क्या करेंगे, डेवलपिंग कंट्रीज को फंडिंग प्रोवाइड कराएंगे, जिससे कि डेवलपिंग कंट्रीज जो हैं वो क्लाइमेट चेंज को काउंटर कर सकें, राइट। बट इस चीज पर, इस फंड के बारे में 100 बिलियन यूएस डॉलर एनुअल देने की जो बात हुई थी, तो उस फंड के बारे में कोई भी डिस्कशन नहीं हुआ यूके और इंडिया की इस मीटिंग में। UK had also announced 1.2 billion US dollar package. UK का एक 1.2 बिलियन यूएस डॉलर का पैकेज भी हमें देखने को मिला पब्लिक और प्राइवेट इन्वेस्टमेंट के लिए, राइट, और ग्रीन और en-, अ, रिन्यूएबल एनर्जी के प्रोजेक्ट में। इसने ये भी बोला कि ये कोलैबोरेट करेंगे इंडिया के साथ ग्रीन हाइड्रोजन के लिए, तो ग्रीन हाइड्रोजन में भी इंडिया और यूके मिलकर काम करेंगे। अब सवाल ये उठता है ये ग्रीन हाइड्रोजन है क्या? देखो ये कैसे प्रोड्यूस होता है। इसमें आ, पानी हमें क्या देखने को होता है, एच टू ओ। तो आपको क्या करना है, इससे ऑक्सीजन को अलग करना है, हाइड्रोजन को जो है वो अलग करना है, है ना। हाइड्रोजन मॉलिक्यूल को जो है वो आपको अलग करना है और ऑक्सीजन को जो है वो अलग करना है। तो यही चीज तो हम लोग बोलते हैं एच टू ओ, राइट। तो यही वाली चीज है, राइट। आपने पढ़ा भी होगा बचपन में एनसीईआरटी में, और अभी आप पढ़ो, पढ़ ही रहे होगे, राइट। एनसीईआरटी को फॉलो करना तो बहुत ज्यादा जरूरी है। तो इसमें क्या होता है, हम लोग को हाइड्रोजन को जो है वो अलग करना है, राइट। तो इसमें क्या होता है, it is produced by splitting water into hydrogen oxygen. तो पानी एच टू ओ को आप जो है वो हाइड्रोजन और ऑक्सीजन में जो है वो स्प्लिट कर दें। अगर आपको ग्रीन हाइड्रोजन के बारे में मेंशन करना है ना मेंस में आंसर, तो आप ये जरूर बनाइएगा कि H two O equals to H O H. तो आपको क्या करना है, इसमें आप शो कर दो कि मतलब इसको जो है वो हमें सेपरेट करना है। और आप सेपरेट कैसे करोगे, इलेक्ट्रोलाइजर के थ्रू। किसके थ्रू, इलेक्ट्रोलाइजर के थ्रू जो है वो आप सेपरेट करेंगे, हाँ, और हाइड्रोजन को और ऑक्सीजन को। और ये इलेक्ट्रिसिटी के पावर के थ्रू होगा, राइट। और इलेक्ट्रिसिटी जनरेट की जाएगी विंड और सोलार से। ऐसा नहीं है कि इलेक्ट्रिसिटी हम लोग को जो हमारे घर में आ रही है सिर्फ उसी को यूज करना, नहीं, क्योंकि घर में जो इलेक्ट्रिसिटी आ रही है उसमें कोयला भारी मात्रा में जल रहा है। फिर आप ग्रीन हाइड्रोजन को जो क्रिएट करोगे वो ग्रीन हाइड्रोजन थोड़ा ना होगा, या फिर आप अगर हाइड्रोजन को सेपरेट करोगे उसको ग्रीन हाइड्रोजन नहीं बोलेंगे हम लोग, राइट, क्योंकि उसमें भी कहीं ना कहीं पॉल्यूटेंट जो है वो रिलीज हो रहा है। बट अगर जैसे कि फॉर एग्जाम्पल आपके पास, अ, जैसे कि सोलार ग्रिड रखा हुआ है, आपने उससे जो है वो पावर जनरेट करी और उससे पावर जनरेट करके पानी के अंदर ये इलेक्ट्रो-, इलेक्ट्रोलाइजर को जो है वो डाला, और इसने क्या किया, फिर जब सेपरेट किया हाइड्रोजन को और ऑक्सीजन को, फिर जो आपका हाइड्रोजन निकल के आया अलग हुआ है, राइट, जिसको आपने स्टोर किया है, तो वो जो हाइड्रोजन हमें देखने को मिलेगा वो ग्रीन हाइड्रोजन कहलाएगा। यानी कि totally starting from the initial stage, इसमें आप जो इलेक्ट्रिसिटी का उपयोग करेंगे वो कोयले से चलने वाली इलेक्ट्रिसिटी का उपयोग नहीं करेंगे। ये वाली बात ध्यान में रखिएगा और यही चीज आपको मेंस में मेंशन करनी है। This can be a game change for energy sector in India and help in reducing import. तो इससे इंपोर्ट जो हम लोग करा रहे हैं आज की डेट में ऑयल को, क्रूड ऑयल वगैरह को, तो उसका इंपोर्ट जो है वो कम हो जाएगा काफी ज्यादा। India, uh, currently import 85% of its oil and 53% of its, of its gas demand. तो ये वाला पॉइंट आप चाहें तो लिख लीजिए कहीं पर, जो कि आप मेंस में जो है वो उपयोग करेंगे। और जो रेगुलर जनरल स्टडीज के जो कोर्स के जो स्टूडेंट्स हैं, आप इस वाले पॉइंट को कहां पर लिखेंगे, मैंने भी आपको क्या बताया कि आपको, अ, जीएस पेपर 1 2 3 4 को किस प्रकार से अरेंज करना है सब टॉपिक्स में। तो इस, इसके सब टॉपिक जो आप फाइंड आउट करो पहले कि इसका सब टॉपिक जो है वो क्या होगा, एनर्जी वाला, राइट। तो उस सब टॉपिक के अंदर आप जो है वो इसको डाल दीजिए अपने पेपर में, जैसा मैंने आपको बताया था करने के लिए। India joined hands with Croatia and inked a memorandum of understanding for research and development in Indian traditional medicine systems for promoting Ayurveda in Europe. तो बहुत ही बढ़िया चीज, क्रोएशिया एक कंट्री हम लोग को देखने को मिलती है। जरा बताइए क्रोएशिया कंट्री जो है वो किस सी के साथ जो है वो अपनी बाउंड्री शेयर कर रही है, और वो सी जो है, चलो यहाँ पे लिखा ही हुआ है, वैसे आपने देख लिया होगा, एड्रियाटिक सी। तो आपको बताना है एड्रियाटिक सी के साथ कौन सी कौन सी कंट्रीज अपनी बाउंड्री शेयर कर रही है। तो नीचे कमेंट बॉक्स पर इसका आंसर लिखकर बताएं।
अब देखिए हमें ये क्या देखने को मिल रहा है, इंडिया ने क्रोएशिया के साथ एक एग्रीमेंट साइन किया है। किस चीज के लिए? कि हम आर एन डी करेंगे साथ में मिलकर, किसमें? इंडियन ट्रेडिशनल मेडिसिन सिस्टम में। जो हमारा आयुष मिनिस्ट्री जो हमें देखने को मिलती है ना, उसके अंदर जो भी चीज का उपयोग किया जा रहा है, जैसे Ayurveda, Ayush A Y U S H, Ayurveda, योग, यूनानी और फिर सिद्धा और होम्योपैथी। तो इसमें हम लोग मेनली टारगेट कर रहे हैं आयुर्वेद और योग के ऊपर, राइट। तो आयुष मिनिस्ट्री के, but Indian traditional medicine system के अंदर ये पूरी चीज हम लोग को देखने को मिल रही है। तो इन पर भी रिसर्च एंड ट्रेड जो है वो, अ, डेवलपमेंट जो है वो किया जाएगा, और ट्रेड जो होगा वो आयुर्वेद की फील्ड में होगा, राइट। और योग को हम लोग जो है वो प्रमोट करेंगे यूरोप में, और टूरिज्म भी इससे जो है वो इंडिया के अंदर बढ़ेगा, एनहांस होगा। स्पेशली टूरिज्म किस फील्ड में, जैसे कि हमारे केरल वगैरह में बहुत अच्छे अच्छे सेंटर्स हम लोग को देखने को मिलते हैं, जैसे पतंजलि का सेंटर भी एक हम लोग को देखने को मिलता है, राइट। अलग-अलग जगहों पर जहां पर लोग जाकर अपना इलाज कराते हैं, वहां पर स्टे करके अपना इलाज कराते हैं। ऐसे न जाने तमाम प्रकार के सेंटर्स हैं, राइट। थेरेपीज हम लोग को देखने को मिलती है जिसको लेने के लिए फॉरेनर्स आते हैं अपने आप को ट्रीट करने के लिए, सही करने के लिए, राइट। तो वो आएंगे यहाँ पर, तो उससे क्या होगा कि इसी आयुर्वेद योग की फील्ड में टूरिज्म जो है वो एनहांस होगा। इंडियन ट्रेडिशनल मेडिसिन सिस्टम, अ, स-, अ, एक तो प्रमोट होगा, और दूसरी बात इसके कारण टूरिज्म भी जो है वो एनहांस होगा। बात समझ रहे हो, मेडिकल टूरिज्म आप कह सकते हो। तो क्रोएशियन गवर्नमेंट प्लान कर रही है कि वो एक पैकेज प्रोवाइड कराएगी आयुर्वेद और योग का, अ, मतलब इंडियन से अपने, मतलब टूरिज्म पैकेज होगा, यानी कि इनके यहाँ ये क्या करेंगे कि टूरिज्म पैकेज जो है वो शुरू करेंगे कि जिसको भी इंडिया जाना है आयुर्वेद के लिए या योग के लिए, वो यहाँ पर इंडिया जो है वो जाकर घूम सकते हैं। तो इस प्रकार का टूरिज्म पैकेज जो है ये शुरू करने पर क्रोएशियन गवर्नमेंट जो है वो कार्य कर रही है। एक गोल इस मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग का हमें ये देखने को मिल रहा है कि यूरोपियन मेंबर को कनेक्ट किया जाएगा, उनको और कॉम्प्रिहेंसिव ऑफर दिए जाएंगे हेल्थ और टूरिज्म प्रोडक्ट्स के। इसमें, अ, मास्टर प्लान जो ये हम लोग को देखने को मिल रहा है या फिर सिंपल प्लान जो हम लोग को देखने को मिल रहा है, तो इसको इंप्लीमेंट करने के लिए मिनिस्ट्री ऑफ आयुष हमें देखने को मिल रही है, जिसने साइन किया है एक एग्रीमेंट क्रोएशिया हील मिनिस्ट्री के साथ एकेडमिक कोलैबोरेशन के लिए। इसमें इवन इंडियन ट्रेडिशनल सिस्टम जो मेडिसिन का जो सिस्टम है, तो उसमें जैसे कि हमारे जो वेरियस कॉलेजेस हम लोग को देखने को मिलते हैं, राइट, इसी इंडियन ट्रेडिशनल मेडिसिन सिस्टम के, तो उसमें भी क्रोएशिया के जो, अ, जो स्टूडेंट्स हैं वो यहाँ पर आएंगे और उनको जो है वो हम लोग सिखाएंगे। तो एकेडमिक कोलैबोरेशन भी एक प्रकार का ही हमें देखने को मिला है। मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग जो है वो साइन हुआ है All India Institute of Ayurveda और क्रोएशियास कैवर्नर हेल्थ टूरिज्म क्लस्टर के बीच में, ठीक है। और इस एग्रीमेंट के तहत दोनों कंट्रीज हमें देखने को मिलेगा कि अपनी अपनी एकेडमिक एक्टिविटीज एक दूसरे के इंस्टीट्यूशन में जो है वो कंडक्ट करवाएंगी।
और इसके अलावा इस पर्टिकुलर एमओयू का क्या सिग्निफिकेंस हम लोग को देखने को मिल रहा है, तो ये हेल्प करेगी इंडियन ट्रेडिशनल मेडिसिन सिस्टम को प्रमोट करने के लिए पूरे यूरोपियन कंट्रीज में। और ये एक सिग्निफिकेंट स्टेप है जिसके तहत इंडिया के जो रिलेशन है वो दूसरी कंट्रीज के साथ जो है वो मजबूत होंगे। किस फील्ड में? इसी मेडिकल टूरिज्म की फील्ड में। इसको हम प्रमोट भी करेंगे, एकेडमिक रिसर्च को, मेडिकल एजुकेशन को, क्लिनिकल और एजुकेशनल एक्टिविटीज को, ट्रेनिंग को, और एक कंपिटेंसी जो है वो बिल्डअप होगी, राइट, एक कंपटीशन जो है वो बिल्डअप होगा एक दूसरे के साथ, राइट। और हम लोग जो है वो हमारे सक्सेसफुली ट्रेडिशनल इंडियन मेडिसिन को प्रमोट कर सकेंगे, बूस्ट कर सकेंगे। तो ये एक इंपॉर्टेंट चीज हमें देखने को मिल रही है। अब अगर बात करें इंडिया और क्रोएशिया के रिलेशंस के बारे में कि इंडिया और क्रोएशिया के कैसे रिलेशन हम लोग को देखने को मिल रहे हैं, तो यूगोस्लाविया के समय से ही हमारे रिलेशन फ्रेंडली है। अब बात होती है यूगोस्लाविया के बारे में, तो गाइज आपको बता दें यूगोस्लाविया जो है वो नाइनटीन नाइंटीज़ के दौरान छह कंट्रीज में जो है वो डिवाइड हो गई थी, डिसइंटीग्रेट हो गई थी, राइट, वहां पर होने वाले कॉन्फ्लिक्ट्स के कारण। तो ये छह कंट्रीज कौन सी कौन सी हैं, तो याद रखिएगा बॉस्निया एंड हर्जेगोविना, मैसेडोनिया जहां, जहां से ये अलेक्जेंडर आया था, पैदा हुआ था, सिकंदर था, मैसेडोनिया का था किंग, मॉन्टेग्रो, सर्बिया, क्रोएशिया और स्लोवेनिया। तो इन कंट्रीज में जो है वो डिवाइड हो गई थी यूगोस्लाविया। और क्रोएशिया जो है वो एक इंपॉर्टेंट सेंट्रल यूरोपियन कंट्री हमें देखने को मिलती है, राइट, इसके जियो स्ट्रेटेजिक लोकेशन के कारण, और इसकी मेंबरशिप यूरोपियन यूनियन और नाटो दोनों के साथ हमें देखने को मिलती है। तो क्रोएशिया हमारे लिए एक स्ट्रेटेजिक कंट्री के तौर पर भी काम करेगी। इससे अगर हमारे रिलेशनशिप और अच्छे जो है वो बूस्ट होते हैं, बिल्डअप होते हैं, राइट, इसके साथ और अच्छा हमारा टाई अप होता है, तो हमारे ना ही सिर्फ इकोनॉमिक बेनिफिट्स के लिए हमें फायदा मिलेगा, बल्कि हमें स्ट्रेटेजिक तरीकों से भी फायदा जो है वो मिलेगा इसके साथ जुड़कर, राइट। तो country is a significant gateway to Europe. ये कंट्री मतलब यूरोप तक जाने के लिए एक बहुत ही महत्वपूर्ण आप कह सकते हो ये प्र-, प्र-, प्रवेश द्वार हम लोग को देखने को मिल रहा है यूरोप के लिए, इसके एड्रियाटिक कोस्ट लाइन के थ्रू। तो एड्रियाटिक सी के बारे में मैंने आपको बताया, तो बहुत इंपॉर्टेंट, इससे रिलेटेड डायरेक्ट क्वेश्चन बनेगा। एड्रियाटिक सी जो है वो कौन सी कौन सी कंट्रीज के साथ अपनी बाउंड्री शेयर करती है, तो वो थोड़ा सा आप ध्यान में रखिएगा। अब गाइस डिस्कस करेंगे वर्ल्ड मेंटल हेल्थ डे के बारे में, जो कि ऑब्जर्व किया जाता है 10 अक्टूबर 2021 को, याद रखिएगा। इसका मेन ऑब्जेक्टिव क्या है कि मेंटल हेल्थ इशू से रिलेटेड, रिलेटेड अवेयरनेस जो है वो क्रिएट करना पूरे दुनिया भर में। और ये दिन जो है गाइस ये ऑब्जर्व किया जाता है कि इस दिन जो है वो मेंटल हेल्थ और वेलबींग, राइट, मानसिक स्वास्थ्य और कल्याण, इससे संबंधित जितने भी इनिशिएटिव्स हैं, जितने भी प-, अ, पहले हम लोग को देखने को मिलती है इनिशिएटिव्स मतलब, तो उसको जो है वो सपोर्ट किया जाता है। तो जो भी इनिशिएटिव्स चल रहे हैं मेंटल हेल्थ और वेलबींग से रिलेटेड, उनको सपोर्ट किया जाता है और फोकस किया जाता है कि नई-नई पॉलिसी जो है वो अलग-अलग देश जो है वो बनाए, उनकी कंट्री में रहने वाले जो लोग हैं वो जिस भी प्रकार का मेंटल हेल्थ इशू जो है वो फेस कर रहे हैं उससे उन्हें बाहर निकालने के लिए अलग-अलग कंट्रीज वेरियस इनिशिएटिव जो है वो लेकर आए, नए इनिशिएटिव लेकर आए, नए तौर तरीके लेकर आए। और कुछ कंट्रीज नए तौर तरीके लेकर आती है तो इस दिवस पर उन कंट्रीज के सक्सेसफुल इनिशिएटिव के बारे में भी जो है वो दूसरी कंट्रीज को अवेयर किया जाता है, जैसे, जैसे कि दूसरी कंट्री भी उन कंट्री के जो पॉलिसीज हैं उसको अडॉप्ट कर सके और अपनी कंट्री के अंदर लोगों की मानसिक स्वास्थ्य और कल्याण पर ध्यान दे सके, सपोर्ट कर सके। क्लियर? मुझे आप बताइए, आप जैसे कि जानते हैं कि कोविड नाइनटीन के समय पर बहुत बुरी स्थिति हुई थी, काफी सारे लोग डिप्रेशन में चले गए थे, मेंटल हेल्थ इश्यूज हम लोग को देखने को मिल रहा था। तो बताइए हमारी कंट्री ने, इंडियन गवर्नमेंट ने किस प्रकार के इनिशिएटिव जो है वो लेकर आई जिसके चलते ये मेंटल हेल्थ इशू को, अ, जो है वो रिजॉल्व किया जाए या सपोर्ट किया जाए। तो गो-, अ, इंडियन गवर्नमेंट ने कि, किस किस इनिशिएटिव के थ्रू जो है वो, अ, मेंटल हेल्थ और वेलबींग को सपोर्ट करने पर टारगेट किया। तो बताइए वो स्कीम के बारे में, वो पॉलिसीज के बारे में, वो इनिशिएटिव्स के बारे में नीचे कमेंट बॉक्स में लिखकर। और हमें देखने को मिला कि मई 2021 में वर्ल्ड हेल्थ असेंबली, अ, जब कंडक्ट हुई थी तो उस दौरान भी पूरे दुनिया भर में हमें देखने को मिला था कि गवर्नमेंट जो थी उन्होंने रिकॉग्नाइज किया था कि सभी लेवल पर मेंटल हेल्थ सर्विसेज के सभी लेवल पर क्वालिटी को एनहांस करना है, इंक्रीज करना है। और कुछ कंट्री ने ये भी, अ, लेकर आई, यानी कि कुछ नई नए तौर तरीके लेकर आई जिसके चलते ये अपने जो लोग हैं, राइट, तो उनके मेंटल हेल्थ, अ, मानसिक स्वास्थ्य की देखभाल करने के लिए ये नए नए तौर तरीके जो है वो लेकर आए थे। और मेंटल हेल्थ डे कैंपेन की बात करें गाइस तो इसमें आपको ध्यान में रखना है, सबसे पहली चीज तो ये कैंपेन किसके द्वारा ऑर्गेनाइज किया गया है, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा, किस स्लोगन के अंडर, तो mental health care for all, let's make it reality. तो जो हिंदी मीडियम के स्टूडेंट है तो आपको ये स्लोगन भी इंटरनेशनल लेवल का इंग्लिश में ही आपको देखना है, राइट, क्योंकि कई बार क्या होता है हिंदी में ट्रांसलेशन के इश्यूज के कारण मीनिंग जो है वो चेंज हो जाता है और फिर डिफिकल्टी आपको आ सकती है, इसलिए इंग्लिश में ही इस चीज को देखिएगा। और वर्ल्ड मेंटल हेल्थ डे 2021 कैंपेन के दौरान वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने बताया, प्रयासों के बारे में बताया कि किस प्रकार से कुछ कंट्रीज ने अपनी कंट्री के अंदर किस तरीके से जो है वो मेंटल हेल्थ इशू को जो है वो टैकल किया और उनके एफर्ट्स को जो है वो हाईलाइट करवाया, जिससे कि दूसरी कंट्री ये सब एफर्ट्स जो है वो एडॉप्ट करें और अपने, अ, जो सिस्टम है, राइट, हेल्थ सिस्टम, तो उसमें जो है वो इनकलकेट करें, शामिल करें। और वर्ल्ड मेंटल हेल्थ डे की बात करें गाइस तो जैसे कि आप जानते हैं कि एक इंटरनेशनल डे हम लोग को देखने को मिलता है global mental health awareness education से रिलेटेड, और जो सोशल स्टिग्मा चल रहा है उसकी एडवोकेसी के अगेंस्ट, या यानी कि उसको, अ, अगेंस्ट जो सोशल स्टिग्मा, कई बार क्या होता है कि कुछ लोग जो है वो नहीं चाहते हैं कि जैसे कि फॉर एग्जांपल उनकी फैमिली में कोई मेंटल हेल्थ इश्यूज जो है वो फे-, फेस कर रहा है, तो फिर भी वो डॉक्टर को कंसल्ट करने नहीं जाते, कहीं लोग ये ना बोलने लगे कि अरे यार ये तो पागल है, राइट, तो वो वाली चीज हम लोग को देखने को मिलती है, राइट।
फिर गाना गाया जाएगा कि हम पागल नहीं है भैया, हमारा दिमाग खराब है, right. The day was first observed in year 1992। ये दिवस जो है वो पहली बार वर्ल्ड मेंटल हेल्थ डे पहली बार 1992 में ऑब्जर्व किया गया था at an initiative of World Federation for Mental Health, World Federation for Mental Health के इनिशिएटिव के दौरान। और ये फेडरेशन जो है वो ग्लोबल मेंटल हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन हम लोग को देखने को मिलता है, जिसके अंदर 150 कंट्री से भी ज्यादा मेंबर्स हम लोग को देखने को मिलते हैं। कुछ कंट्रीज इसके अंदर जैसे ऑस्ट्रेलिया हम लोग को देखने को मिलती है। This day is a part of awareness week, तो ऑस्ट्रेलिया के अंदर ये अवेयरनेस वीक के तौर पर भी इस दिन से जो है वो शुरुआत हो जाती है, राइट गाइस। अब ये टॉपिक की बात करें तो लाइन ऑफ क्रेडिट की यहाँ पर बात हो रही है। इस टॉपिक को मैं पहले भी आप लोग को कवर करा चुका हूं, तो बताइए जरा नीचे कमेंट बॉक्स पे लिखकर कि लाइन ऑफ क्रेडिट होता क्या है। तो देखिए बताया जा रहा है कि इंडिया जो है वो लाइन ऑफ क्रेडिट ऑफर कर रही है किर्गिस्तान को। तो ये चीज आपको ध्यान में रखनी है। किर्गिस्तान को जरा मैप में जाकर देखिए, बताइए कि इंडिया से अगर आपको किर्गिस्तान पहुंचना है तो कौन सी कौन सी कंट्री को जो है वो क्रॉस करते हुए जाना है। बिल्कुल अगर आप इंडिया के नॉर्थ से बिल्कुल स्ट्रेट लाइन पर जाएंगे तो किर्गिस्तान पहुंचने के लिए आपको किन किन कंट्रीज को फॉलो करना पड़ेगा और या फिर कहां पर आपको टर्न लेना पड़ेगा, किस डायरेक्शन में जो है वो जाना पड़ेगा और कौन सी कौन सी कंट्रीज को जो है वो फॉलो करते हुए जाना पड़ेगा, बताओ जरा। तो लाइन ऑफ क्रेडिट का एग्रीमेंट हम लोग को देखने को मिला है। एक मीटिंग हुई थी हमारे external affairs minister S Jaishankar ji और किर्गिस्तान के फॉरेन मिनिस्टर रुसलान कजाकबायेव, राइट। तो बिश्केक में इनकी मीटिंग हम लोग को देखने को मिली थी। और कजाकिस्तान जो है गाइस आज की डेट में करंट हम लोग को चेयर देखने को मिल रहा है और इनिशिएटर हम लोग को सी आई सी ए फोरम का देखने को मिल रहा है, राइट। अब सी आई सी ए का फुल फॉर्म हम लोग को देखने को मिलता है, ये देखो conference on interaction and confidence building, C I C A, right. तो ये हम लोग को देखने को मिल रहा है। तो एशिया के अंदर पीस, सिक्योरिटी और ट्रेड को, इकोनॉमिक्स को एनहेंस करने के पर्पस के लिए ये फोरम हम लोग को देखने को मिलता है। तो कजाकिस्तान जो है वो इसकी चेयर हम लोग को देखने को मिल रही है, हेड अभी हम लोग को देखने को मिल रही है। S Jaishankar is also expected to hold bilateral talks with deputy prime minister and foreign minister of Kazakhstan. तो कजाकिस्तान के डेप्यूटी प्राइम मिनिस्टर और फॉरेन जो मिनिस्टर हम लोग को देखने को मिल रहा है, तो उसके साथ जो है वो इन्होंने बायलैटरल टॉक्स भी जो है वो कंडक्ट किए। और इस मीटिंग के दौरान एस जयशंकर जी ने डिस्कस किया कि it is the need of, there is a need of early travel of Indian students and liberal visa regime between both the country, कि हमारे इंडियन स्टूडेंट जो है वो आपकी जगह पर आए और आकर जो है वो वेरियस मेडिकल कोर्सेज जो है वो अवेल करें, क्योंकि ज़्यादातर उस क्षेत्रों पे मेडिकल कोर्सेज जो है वो ज़्यादातर चलते हैं। आपको पता होगा इसके बारे में, अगर आपके परिवार में से या कोई रिलेटिव होंगे आपके या कोई दोस्त यार होंगे तो वो गए होंगे। तो क्योंकि यहाँ पर इस क्षेत्र में मेडिकल कोर्सेज जो है वो बहुत चलता है और हमारी कंट्री से काफ़ी सारे जो स्टूडेंट्स हैं वो मेडिकल कोर्सेज करने के लिए जाते हैं। तो इंडिया और किर्गिस्तान के रिपब्लिक रिलेशनशिप की बात करें गाइस, तो डिप्लोमेटिक रिलेशनशिप इंडिया और किर्गिस्तान रिपब्लिक के बीच में जो हम लोग को देखने को मिलते हैं वो ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी से ही काफी सिग्निफिकेंट हम लोग को रहे हैं। इनिशियली नाइनटीन नाइंटीज़ के दौरान जो संबंध जो था वो पैसिव हम लोग को देखने को मिला था। पैसिव मतलब कि सिंपल तरीके के, मतलब उतने एक्टिव जो है वो संबंध नहीं थे इनिशियल लेवल पर, फिर बाद में जाकर धीरे धीरे जो है वो एक्टिव हुए। Both the countries seek to develop an extensive commercial and strategic partnership in Central Asian region. तो सेंट्रल एशियन क्षेत्र में हम लोग कमर्शियल यानी कि ट्रेड पॉइंट ऑफ व्यू से भी एक रिलेशनशिप एस्टेब्लिश करते हैं और स्ट्रेटेजिक पॉइंट ऑफ व्यू से भी, क्योंकि हमें अपना मार्केट जो है वो सेंट्रल एशियन तक जो है वो लेकर जाना है, पहुंचाना है, उस पर्सपेक्टिव से भी हमारे और इवन पीस और सिक्योरिटी को मेंटेन करने के पर्सपेक्टिव से भी स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप हमारी किर्गिस्तान के साथ हमें देखने को मिलती है। और इंडिया ने कजाकिस्तान की इंडिपेंडेंस जो है वो रिकॉग्नाइज करी थी सोवियत यूनियन के साथ, जब सोवियत यूनियन डिसॉल्व हुई थी 1992 में यूएसएसआर। इसके बारे में इंटरनेशनल रिलेशनशिप में आपने पढ़ा होगा, नहीं पढ़ा है तो पढ़ना है ही, ये आपके एग्जाम का टॉपिक है एक इंपॉर्टेंट। और रिसेंट ईयर्स में इंडिया जो है वो काम कर रही है, India is working towards increasing its commerce and strategic ties with Kazakhstan. तो हम लोग आज की डेट में कजाकिस्तान के साथ भी अपने ट्रेड रिलेशनशिप और स्ट्रेटेजिक रिलेशनशिप को एनहांस करने के लिए लगातार काम कर रहे हैं। Kazakhstan is significant because it occupies a major territory in Central Asia, comprising extensive oil, natural gas and mineral reserve. तो इस चीज के लिए भी कजाकिस्तान जो है वो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है हमारे। और क्वेश्चन आ सकता है कि हम कजाकिस्तान से रिलेशनशिप जो है वो क्यों क्रिएट करें, तो ये तीन पॉइंट को जो है वो आप हाईलाइट करिएगा, या फिर कजाकिस्तान से रिलेशनशिप को क्रिएट करना हमारे लिए क्यों इतना इंपॉर्टेंट है, तो ये तीन चीज के लिए आप लोग को थोड़ा सा ध्यान में रखना है। India seeks to expand its ties in the backdrop of increasing economic and strategic influence of China. तो आज की डेट में चाइना इस क्षेत्र पर पूरी तरह से इन्फ्लुएंस करने की कोशिश कर रही है अपने बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव को लेकर। तो उसी समय हम चाह रहे हैं कि इन सब कंट्रीज के साथ अपने रिलेशनशिप को हम लोग स्ट्रेंथन कर लें, स्ट्रॉन्ग कर लें। और इंडिया कजाकिस्तान एनर्जी कॉपरेशन की बात करें तो ये टॉपिक बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत ध्यान से सुनना। तो हम लोग क्या कर रहे हैं गाइस, आज की डेट में renewable energy, clean energy, green energy पर फोकस कर रहे हैं, टारगेट कर रहे हैं। तो हम लोग अपने न्यूक्लियर एनर्जी इंडस्ट्री को डेवलप कर रहे हैं, राइट, इसको एज अ क्लीन ऑल्टरनेटिव के तौर पर, जिसके चलते ह्यूज एनर्जी नीड्स को हम लोग फुलफिल कर सकें, क्योंकि आप जानते हैं कि न्यूक्लियर पावर जो है वो क्लीन एनर्जी हम लोग को देखने को मिलती है। तो हम लोग न्यूक्लियर पावर का इस्तेमाल करने या उस टेक्नोलॉजी पर जो है वो काम कर रहे हैं। और कजाकिस्तान के पास एक यूरेनियम रिजर्व भी है बहुत भारी मात्रा में, राइट। तो ये वाला पॉइंट भी आपको ध्यान में रखना है कि बहुत भारी मात्रा में कजाकिस्तान के पास यूरेनियम रिजर्व भी हम लोग को देखने को मिलता है, जो हमारी जो ये न्यूक्लियर एनर्जी जो इंडस्ट्री हम लोग क्रिएट कर रहे हैं उसको डेवलप कर रहे हैं, तो उसमें काफी ज्यादा हेल्प कर सकता है, राइट। तो इसलिए भी इंडिया कजाकिस्तान के साथ अपने क्लोज रिलेशनशिप एस्टैब्लिश कर रही है। तो पेपर टू से रिलेटेड इतने ही टॉपिक्स थे। Now we are moving to paper three. Telangana State Election Commission has plan to conduct a dry run of a mobile based e voting system. तो देखो mobile based e voting system जो है वो कहां पर शुरू हो रहा है, तो तेलंगाना के अंदर हम लोग को देखने को मिल रहा है कि ये प्लान कर रहे हैं कि इस प्रकार से सिस्टम को लाने के लिए। तो development of this system is guided by the necessity of holding polls in India amid COVID nineteen pandemic. तो जरूरत तब पड़ी हम लोग को कि कोविड नाइनटीन के समय पर जब ऑब्वियस सी बात है कि सब चीज लॉकडाउन हो गई थी, पब्लिक प्लेसेस पर हम लोग को देखने को मिल रहा था कि अलाउड नहीं थी पब्लिक, बट आज की डेट में तो सब कुछ चेंज हो गया, लोग तो पब्लिक प्लेसेस पर बिना मास्क लगाए जो है वो घूमते रहते हैं, राइट। तो इसलिए ये जरूरी हुआ कि अगर वोटिंग वगैरह हम लोग को करवानी है, राइट, और उस दौरान अगर कोई इस प्रकार से इशू हो जाए, लॉकडाउन हो जाए, तो एटलीस्ट लोग अपने घर से जो है वो वोट डाल सकें। This system if successful will facilitate to vote using smartphones from home. तो ये सिस्टम अगर सक्सेसफुल हो गया तो लोग अपने घर से ही वोट डाल सकते हैं। बट ऑब्वियस सी बात है कि इसके मतलब लूप होल्स भी बहुत हम लोग को देखने को मिलेंगे, या इसके जो कॉन्स हैं, जो नुकसान है, वो बहुत ज्यादा हम लोग को देखने को मिलेंगे। कैसे, एक दो बताओ जरा, क्या दिमाग में आ रहा है। सबसे पहली चीज तो फ्रॉड होना शुरू हो जाएगा। जैसे कि हम जो बोलते हैं ना कि पहले के समय पर लोगों को जो है वो गुंडे को खड़े करके लोगों को बोला जाता था कि बैलेट पेपर जो है वो डालो, राइट, फोर्सफुली। तो ऐसी ही ऑब्वियसली बात है कि लोगों के घर घर में स्मार्टफोन से अगर वोटिंग होगी तो इस प्रकार का गुंडाई जो है वो चालू हो जाएगी फिर से पहले की तरह, राइट। तो इस, इससे कैसे निपट सकते हैं, जरा दिमाग लगाओ और नीचे कमेंट बॉक्स पर करीब 20 से 25 वर्ड में लिख कर बताओ, जो भी आपके दिमाग में आ रहा है वो लिख कर बताओ। I want you to think, क्योंकि अगर आप सोचोगे नहीं तो यूपीएससी को क्रैक करना डिफिकल्ट है, राइट। आपको सोचना पड़ेगा, जो चीज मिल रही है सिर्फ उसको ग्रैप्स मत करो, उसको लो, जो चीज मैं पढ़ा रहा हूं उसको सीखो और सीखने के बाद एक अंडरस्टैंडिंग बिल्डअप करो और उसके थ्रू जो है वो अपने आंसर क्रिएट करने की कोशिश करो। क्योंकि मेरा जो ऑब्जेक्टिव है सिर्फ पढ़ाने का नहीं, आपके माइंड को एक्टिव करने का है, उस लायक बनाने का है जिस लायक ये यूपीएससी डिमांड करता है। आपने देख लिया होगा पिछले 3-4 सालों से उसका ट्रेंड होता जा रहा है। एक तो पहली बात आपको मेंस रेडी होना है, राइट, और आपको परफेक्ट होना बहुत जरूरी है कि अगर आप जो भी चीज पढ़ रहे हैं उसकी क्लैरिटी बहुत अच्छे से होनी चाहिए, नहीं, नहीं तो चार ऑप्शन दिखेंगे एक जैसे, कंफ्यूजन होगा। और कंफ्यूजन कब होगा? जब क्लैरिटी नहीं है, और क्लैरिटी नहीं होगी तो कॉन्फिडेंस की कमी होगी, और कॉन्फिडेंस की कमी होगी तो फिर आप वो क्वेश्चन स्किप करोगे, राइट। तो कॉन्फिडेंस रखो कि जो भी चीज आप पढ़ रहे हो वो चीज अच्छे से आप ग्रैप्स कर पाओ और उसके बारे में सोचो, सोचोगे तो और अच्छे से जो है चीजें ग्रैप्स कर पाओगे। और dry run will be held in Khammam district of Telangana. तो तेलंगाना के खम्मम डिस्ट्रिक्ट में हम लोग को देखने को मिलेगी, अक्टूबर 20 से ये कंडक्ट की जाएगी। और इंडिया का की पहली स्मार्टफोन बेस्ड ई प्रोसेस हम लोग को देखने को मिलेगी है। और रजिस्ट्रेशन प्रोसीजर किस प्रकार से होगा, काफी इंटरेस्टिंग चीज है। तो वोटर जो है वो रजिस्टर कर सकेंगे अपने आप को, राइट, स्मार्टफोन एप्लीकेशन का उपयोग करते हुए 8 अक्टूबर से 18 अक्टूबर के बीच में। इसकी इंप्लीमेंटिंग एजेंसी की अगर हम लोग बात करें गाइस, तो state election commission of Telangana जो है वो इंप्लीमेंट कर रही है इस सिस्टम को, किसके साथ मिलकर, तो technologies wing of IT electronics and communication, इनके साथ मिलकर जो है वो आईटी इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन के साथ मिलकर जो है डिपार्टमेंट ऑफ तेलंगाना गवर्नमेंट की हमें देखने को मिलती है। और technical development centre for development of advance computing CDAC भी इसको प्रोवाइड करा रहे हैं। तो सीडैक, आईटी ई एंड सी और तेलंगाना स्टेट इलेक्शन कमीशन। तो इन लोग मिलकर जो है वो ये शुरू कर रहे हैं इस पर्टिकुलर प्रोजेक्ट को। और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का इसमें उपयोग किया जा रहा है। Mobile based e voting system जो है ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का उपयोग करेगी, राइट, तीन फैक्टर ऑथेंटिकेशन के लिए, वैलिड वोटर्स के लिए, राइट। तो तीन फैक्टर ऑथेंटिकेशन, जैसे कि फॉर एग्जांपल ओटीपी वगैरह जो है वो कुछ आएगा, राइट, क्वाइट पॉसिबल हो सकता है। फेस कैमरा भी जो है वो ऑन हो उस दौरान, राइट, तो वो चीज हमें देखने को मिल सकेगी। तो system will match the voters name, voter का नाम जो है वो मैच करेगा उसके आधार के साथ, डिटेक्ट करेगा इंडिविजुअल लाइवनेस को और मैच करेगा इमेजेस को, जो मैंने भी आपको बताया, ईपीआईसी डेटाबेस का उपयोग करते हुए, राइट। और इसमें 20 साल से रिकॉर्ड हम लोग को लगभग देखने को मिल रहा है इस डेटाबेस के अंदर। तो इस डेटाबेस का उपयोग करते हुए पूरे वोटर्स को जो है वो डिटेक्ट किया जाएगा, राइट। तो ये चीज हमें देखने को मिलेगी। ब्लॉकचेन डिस्ट्रीब्यूटेड लेजर टेक्नोलॉजी इसके अंदर हमें देखने को मिलेगी, इसका उपयोग किया जाएगा। अब इसमें देखो अभी ईवीएम में ही इतने सवाल उठ रहे थे, ईवीएम का फुल फॉर्म बताओ, तो ईवीएम में ही इतने सवाल जो है वो उठ रहे थे, तो ऑब्वियस ही बात है कि इसको आने के बाद तो और भी ज्यादा सवाल उठेंगे कि टैंपरिंग हुई है, राइट, कि वोटिंग जो है उस पर चीटिंग हुई है। तो ये टेक्नोलॉजी जो है वो उपयोग करेगी secure de identified and encrypted votes को in order to maintain them as immutable record, right. तो इसे एक सुरक्षित करने के लिए, इस रिकॉर्ड्स को जो है वो सुरक्षित, इसकी सिक्योरिटी को एनहांस करने के लिए ये ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी का भी उपयोग करेंगे। और TSEC ई वोट एप्लीकेशन की बात करें तो ये smartphone application TSEC e vote app, तो ये स्मार्टफोन एप्लीकेशन हमें देखने को मिलेगी, राइट। एक मिनिमलिस्ट डिजाइन अप्रोच के साथ ये सामने आएगी जिसमें इंग्लिश और तेलुगु लैंग्वेज दोनों ही होंगी। इसके अंदर डिटेल्ड हेल्प सेक्शन होगा ट्यूटोरियल videos का, जिसको देखकर लोग सीख सकेंगे कि कैसे उन्हें वोट डालना है। तो ये देखो TSEC Telangana state election commission e vote application, तो ये पॉइंट आप थोड़ा सा ध्यान में रखना, राइट। और ये किसी प्रकार की टेम्परिंग ना हो तो उसके लिए भी इसको जो है वो तैयार किया गया है इस एप्लीकेशन को इस प्रकार से। और इस सिस्टम का मिसयूज नहीं किया जा सकता क्योंकि ये डिवाइस आईडी, जो भी फोन, फोन की डिवाइस आईडी है और फोन नंबर है, उसको एक साथ बाइंड कर देगी, राइट, एक सिटीजन के रजिस्ट्रेशन प्रोसेस के दौरान। तो जैसे कि एक व्यक्ति है तो उसकी वोटर आईडी कार्ड का नंबर जो है वो मांगा जाएगा, राइट, उसके मोबाइल, जिस मोबाइल पे वो वोट डाल रहे हैं तो उस मोबाइल का नंबर और उस वो डिवाइस, वो जो मोबाइल है उसको आपस में जो है वो लिंक कर देंगे, जिससे कि ऑथेंटिसिटी जो है वो बरकरार रहे, राइट। तो ये चीज हम लोग को देखने को मिल रही है बेसिकली, जिसके बारे में एक आइडिया आपको होना चाहिए। अब देखो यूपीएससी ने थोड़ा सा इस बार स्पोर्ट्स के बारे में भी जो है वो दिखाया है, तो आपको थोड़ा सा स्पोर्ट्स पर भी हल्का फुल्का ध्यान रखने की जरूरत है, राइट, क्योंकि इसका ये ट्रेंड जो है वो आया है, तो कहीं ना कहीं हमें आगे के लिए तैयार रखने की आवश्यकता है। तो सुनील छेत्री किस फील्ड से एसोसिएटेड है, तो फुटबॉल की फील्ड से एसोसिएटेड है, फर्स्ट पॉइंट। इनका सेवेंटी सेवन्थ इंटरनेशनल गोल हमें देखने को मिला है। एटी थर्ड मिनट स्ट्राइक में इंडिया और नेपाल का मैच हुआ था, फुटबॉल मैच हम लोग को देखने को मिला था, इंडिया ने नेपाल को वन जीरो से जो है वो हरा दिया, राइट। तो ये चीज हम लोग को देखने को मिल रही है। और इसी के साथ जो है वो इंडियन टीम जो है वो S A F F championship में जो है वो चली गई है।
राइट। इंडिया, और ये छेत्री जो है he is now placed on joint third with Ali Mabkhout from UAE in the list of highest score among the active footballer. और हाईएस्ट गोल्स की अगर हम लोग बात करें, स्कोर्स की अगर हम लोग बात करें, तो रोनाल्डो फर्स्ट पे हम लोग को देखने को मिल रहे हैं, सेकंड पे हम लोग देखने को मिल रहे हैं, अ, लियोनेल मेसी 79 गोल, 79 गोल के साथ, और ये थर्ड पर हम लोग को देखने को मिल रहा है यूएई के अली मकबोत के साथ 77 गोल के साथ, राइट। तो यानी कि हाईएस्ट स्कोर के साथ। एसएएफएफ चैंपियनशिप की हम लोग बात करेंगे तो अब इंडिया इसके अंदर शामिल हो गई। South Asian football federation championship की हमें देखने को मिल रही है, राइट। ये चैंपियनशिप एक इंटरनेशनल एसोसिएशन फुटबॉल कंपटीशन का है, मेंस नेशनल फुटबॉल टीम का। इसके अंदर अभी एट प्रेजेंट हम लोग को 7 टीम जो है वो देखने को मिल रही है और इसे साउथ एशियन फुटबॉल फेडरेशन जो है वो गवर्न करती है। 7 टीम जो है वो कौन सी कौन सी है? बांग्लादेश, इंडिया अब शामिल हो गई है, भूटान, नेपाल, श्रीलंका, पाकिस्तान, मालदीव्स। तो ये एलिजिबल है इस टूर्नामेंट में कंपीट करने के लिए। ये टूर्नामेंट जो है वो हर 2 साल में हम लोग को देखने को मिलता है। अफगानिस्तान जो है वो लेटेस्ट, अ, कंट्री है जिसने एस ए एफ एफ को 2005 में ज्वाइन किया था। हाउएवर अफगानिस्तान ने इस एसोसिएशन को 2015 में जो है वो क्विट कर दिया था और, अ, it became a founding member of Central Asian Football Association. तो वो central Asian football association की फाउंडिंग मेंबर जो है वो बन गई। चलो एनीवेज आगे की चर्चा करें हम लोग। तो अब देखिए हम लोग को एक दो बड़ी ट्रेनें देखने को मिल रही है, त्रिशूल और गरुदा। ये पहली बार हम लोग को देखने को मिल रहा है कि साउथ सेंट्रल रेलवेज में एक बड़ी ट्रेन जो है वो लॉन्च की गई है, फ्रेट ट्रेन, मालगाड़ी, राइट। तो ये ट्रेन मालगाड़ियों की, अ, हमें बताया जा रहा है कि सामान्य संरचना से दो गुनी या कई गुना लंबी हम लोग को देखने को मिल रही है। काफी लंबी ट्रेन जो है ये तैयार की गई है। आपको ध्यान में रखना है ये गड़ू-, गरुदा और त्रिशूल क्या है, तो ट्रेन हम लोग को देखने को मिल रही है, अभी रिसेंटली लॉन्च हुई है। They provide an effective solution for the problem of capacity constraints in critical section. तो कई बार ज्यादा सामान जो है वो लेकर जाना पड़ता है, तो उस समय, अ, दिक्कतें आती है, तो ये ट्रेन के थ्रू जो है वो ज्यादा मात्रा में सामान जो है वो ले जाया जा सकेगा। त्रिशूल की बात करें तो पहली लॉन्ग हॉल ट्रेन हम लोग को देखने को मिल रही है, राइट। 3 फ्रेट ट्रेन में पहली हम लोग को देखने को मिल रही है, अ, साउथ सेंट्रल रेलवेज में हम लोग को नजर आ रही है ये, राइट, साउथ सेंट्रल रेलवेज में। और, अ, बताया जा रहा है कि ये ट्रेन जो है वो स्टार्ट होगी किस स्टेशन से किस स्टेशन पे, तो उतना कुछ खास, अ, इंपॉर्टेंट नहीं है, बट फिर भी अगर जानना चाहो तो जान लो। कोंडापल्ली स्टेशन जो विजयवाड़ा डिवीजन का है उससे, अ, खुर्दा डिवीजन जो ईस्ट कोस्ट रेलवे का हम लोग को देखने को मिल रहा है वहां पर ये रहेंगी। और गरुदा की बात करें गाइस, तो गरुदा ट्रेन जो हम लोग को देखने को मिल रही है, ये ट्रेन जो है वो रायचूर जो गुंतकल डिवीजन हम लोग को देखने को मिल रहा है, तो वहां से हम लोग को सिकंदराबाद डिवीजन के मनुगुरु, तो यहां तक जो है ये ट्रैवल करेगी। और दोनों में ही इसके फीचर वगैरह उतने कुछ खास आपको ध्यान में रखने की जरूरत नहीं है, इसके रूट वगैरह को ध्यान में रखने की जरूरत नहीं है। साउथ सेंट्रल रेलवेज की बात करें तो 18 जोन इंडियन रेलवेज के हैं, उनमें से एक ही हम लोग को देखने को मिलता है। इसका जो क्षेत्र अधिकार है ये तेलंगाना, कर्नाटका, महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश और मध्य प्रदेश में हम लोग को साउथ सेंट्रल रेलवेज का देखने को मिलता है। तो याद रखना साउथ सेंट्रल रेलवेज का ज्यूरिसडिक्शन किन किन स्टेट्स में है, तो ये स्टेट्स आपको ध्यान में रखना है। इस जोन के अंदर 3 डिवीजन हम लोग को देखने को मिलते हैं, सिकंदराबाद, हैदराबाद, और नान, नांदेड़, राइट, नांदेड़, नांदेड़, राइट। तो ये तीन डिवीजन हम लोग को देखने को मिलते हैं। और डिवीजन जो विजयवाड़ा, गुंटकल और गुंटूर रेलवे स्टेशन का हमें देखने को मिलता है, ये सेपरेटेड है, राइट। और इसमें साउथ कोस्ट रेलवे जोन जो है वो बनाया गया है, तो इसको सेपरेट करके साउथ कोस्ट रेलवे जोन बनाया गया है, जिसका हेडक्वार्टर हम लोग को सिकंदराबाद रेलवे स्टेशन जो है वो देखने को मिलता है। बस ये कुछ कुछ बेसिक सी इस प्रकार की चीजें कई बार स्टेट सिविल सर्विसेज डायरेक्टली पूछ लेती है, इसलिए इसको ऐड किया गया है, राइट। चलो आगे की चर्चा करें, ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तीन यूनाइटेड स्टेट्स बेस्ड इकोनॉमिस्ट, तीन इकोनॉमिस्ट हैं यूनाइटेड स्टेट्स के, David Card, Joshua D Angrist और गुइडो डब्ल्यू इम्बेंस, इन्हें नोबेल प्राइज इन इकोनॉमिक्स 2021 जो है वो मिला है। तो नोबेल प्राइज इन इकोनॉमिक्स किसको मिला है, तो ये तीन नाम अब बस आपको ध्यान में रखना है, राइट। और ये प्राइज जो है वो किस पर्पस के लिए दिया गया है, on use of natural experiments on the impact of minimum wage, immigration and education on labour market. तो लेबर मार्केट्स में एजुकेशन, इमिग्रेशन और मिनिमम वेज के मेन मुद्दों को जो है वो इन्होंने उठाया है और कुछ एक्सपेरिमेंट जो है वो उन्होंने लेकर आए हैं, करे हैं। One half of the prize, prize यानी कि आधा प्राइज जो है वो मिला है डेविड कार्ड को और आधा जो है वो मिला है वो शेयर किया गया है जोशुआ एंग्रिस्ट और गुइडो इम्बेंस के बीच में। और देखिए क्वेश्चन ये भी बन सकता है कि नोबेल प्राइज इन इकोनॉमिक्स या फॉर इकोनॉमिक्स ये किस, इसका एक्चुअल नाम क्या है, तो इसका एक्चुअल नाम हम लोग को ये देखने को मिलता है, Sveriges Riksbank prize in economic science, right. तो ये एल्फ्रेड नोबेल की मेमोरी के तौर पर जो है वो दिया जाता है और इसे नोबेल प्राइज फॉर इकोनॉमिक्स जो है वो कहते हैं। ये प्राइज 1968 में जो है वो शुरू हुआ था और ये बेसिकली जो हम लोग को देखने को मिलता है कि स्वीडन का जो सेंट्रल बैंक है उसके डोनेशन के थ्रू जो है ये प्राइज दिया जाता है और स्वीडन के जो सेंट्रल बैंक को हम लोग ये कहते हैं स्वेरिजेस रिक्स बैंक, राइट। तो ये दान जो है वो प्रोवाइड कराता है और प्राइस के अंदर 10 million Swedish kronor award money हम लोग को देखने को मिलता है, जो कि सभी नोबेल प्राइज में हम लोग को लगातार देखने को मिल ही रहा है, राइट। और जो कि रफली 8.33 करोड़ या 8.67 करोड़ के आसपास जो है वो करंट की अगर हम लोग बात करें तो उतना हम लोग को देखने को मिल जाता है। और ऑफिशियली इसको जो है वो क्या कहा जाता है वो मैंने भी आपको ऑलरेडी बता ही दिया। और 2021 के एडिशन के बारे में हमने डिस्कस कर लिया कि किनको जो है ये अवार्ड प्रोवाइड किया जा रहा है। डेविड कार्ड, राइट, इन्होंने कंट्रीब्यूट किया लेबर इकोनॉमिक्स में, तो उस चीज के लिए इन्होंने एनालाइज किया कि मिनिमम वेजेस के क्या इफेक्ट, इमिग्रेशन के क्या इफेक्ट, एजुकेशन के क्या इफेक्ट हम लोग को लेबर मार्केट में देखने को मिलते हैं। एंग्रिस्ट और इम्बेन, इनको भी जो है वो अवार्ड दिया गया, तो टोटल तीन लोगों को ये अवार्ड जो है वो मिला है। मेथोडोलॉजिकल कंट्रीब्यूशन इन्होंने किया कि किस प्रकार से इनके बीच में जो कैजुअल रिलेशनशिप जो है वो एनालाइज की जा सकती है। दोनों ने ही डेवलप करी एक रिसर्च फ्रेमवर्क को, राइट, जिसे अडॉप्ट किया गया काफी सारे रिसर्चर्स के द्वारा, राइट। तो ये चीज है कि वो एनालिसिस करने के लिए इकोनॉमिक सेंस में, राइट, लेबर मार्केट, तो ये वाली चीज आपको थोड़ी सी ध्यान में रखनी है। तो ये था पूरा ओवरऑल टॉपिक। और बाकी यूपीएससी 2022 की अगर आपको कोर प्रिपरेशन करनी है तरीके की, तो नीचे डिस्क्रिप्शन पर पूरी डिटेल्स दी हुई है, तो आप जो है वो ज्वाइन कर सकते हैं बैच को। तो चलो चलो मैं आपको मिलूंगा कल, तब तक के लिए bye bye, take care, have a great day ahead, जय हिंद।